गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Villagers concept में। तो दोस्तों आज का जो सेशन लेके आया है यह speedy publication का सामान्य विज्ञान का जो नया बुक लॉन्च किया गया है, आज हम लोग देखने जा रहे हैं इस बुक का क्लास नंबर नाइन। ठीक है, तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग इस बुक का क्लास वाइज जो है इस वन लाइनर क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं इसका क्लास नाइन। ठीक है, इसमें क्लास नाइन के रूप में जो हम टोटल देखेंगे एक सौ प्लस वन लाइनर क्वेश्चन को। तो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बगल में घंटी का निशान होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं क्लास नाइन जो हम लोग करवा रहे हैं इसका पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि पेट्रोल की ज्वलन गुणवत्ता बढ़ाई जाती है। सही आंसर है देखिए इसका ऑक्टेन संख्या से। किससे बढ़ाई जाती है? तो ऑक्टेन संख्या से बढ़ाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृष्ठीय तनाव का आयाम क्या होता है? तो पृष्ठीय तनाव का आयाम है M power one L power zero T power minus two. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि कोर का लेमिनेशन सामान्यतः बना होता है। कोर का लेमिनेशन सामान्यतः बना होता है किसका? तो देखिए यह सिलिकॉन स्टील का बना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की इकाई क्या होती है? विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की इकाई, सही आंसर है देखिए न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर होता है। क्या होता है? न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर। नेक्स्ट है कि पृथ्वी का औसत घनत्व कितना होता है? पृथ्वी का औसत घनत्व, सही आंसर है देखिए इसका पाँच दशमलव पाँच एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है। ठीक है, पृथ्वी का औसत घनत्व। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ फ्रेंड्स देखिए दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि खाना पचाने में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? खाना पचाने में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है देखिए एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का। याद रखिएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का। अगला क्वेश्चन है कि उड़ते वायुयान की ऊंचाई मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? तो देखिए उस उपकरण का नाम है अल्टीमीटर। क्या नाम है? अल्टीमीटर नाम है। उसके बाद चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि किस मिट्टी में सिलिका एवं आयरन की मात्रा अधिक होती है? किस मिट्टी में? सही आंसर है देखिए लाल मिट्टी में। लाल मिट्टी में सिलिका एवं आयरन की मात्रा क्या होती है? अधिक होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, कह रहा है कि पृथ्वी की आंतरिक क्रोड बनता है। पृथ्वी की आंतरिक क्रोड बनता है, सही आंसर है निकेल एवं लोहा का। निकेल एवं लोहा का। पृथ्वी का, पृथ्वी की आंतरिक क्रोड जो बनता है वो किसका बनता है? निकेल एवं लोहा का। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि रक्तचाप के परीक्षण के लिए प्रयोग होता है, प्रयोग होता है, सही है एस्फिग्मोमैनोमीटर का। किसका प्रयोग होता है? एस्फिग्मोमैनोमीटर का। नेक्स्ट है प्याज परिवर्तित रूप है किसका? प्याज परिवर्तित रूप किसका है? तो देखिए यह तना का परिवर्तित रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शरीर का वजन अधिकतम होता है कहाँ पे? शरीर का वजन अधिकतम होता है कहाँ पे? सही आंसर है ध्रुवों पर यानी पोल्स पर। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि इंद्रधनुष बनता है, इंद्रधनुष बनता है किससे? सही आंसर है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन से, ठीक है, प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन से बनता है इंद्रधनुष। नेक्स्ट है सूर्य के परितः अपनी कक्षा में हैली के धूमकेतु का पथ होता है कैसा? सही है परवलीय पथ होता है इसका, ठीक है। नेक्स्ट है गोबर गैस का मुख्य घटक होता है, गोबर गैस का मुख्य घटक होता है क्या? सही आंसर है मीथेन। मीथेन जो है गोबर गैस का मुख्य घटक होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि मलेरिया रोग प्रभावित करता है किस अंग को? मलेरिया रोग प्रभावित करता है किसको? सही आंसर है प्लीहा को। किसको? प्लीहा यानी कि स्प्लीन को। नेक्स्ट है आयोडीन की कमी से होता है, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? सही आंसर है घेंघा रोग, ठीक है, घेंघा रोग। अगला क्वेश्चन है कि अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? सही आंसर है छोटी आंत से, स्मॉल इंटेस्टाइन से, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि मधुमेह होता है, मधुमेह यानी कि डायबिटीज, डायबिटीज होता है, सही है इंसुलिन की कमी से, इंसुलिन की कमी से क्या होता है? मधुमेह रोग होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश परिवर्तित हो जाता है, प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश परिवर्तित हो जाता है, सही है रासायनिक ऊर्जा में, किसमें? रासायनिक ऊर्जा में। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है फ्रेंड्स इसमें कि समुद्र की गहराई मापी जाती है, समुद्र की गहराई मापी जाती है किसमें? सही आंसर है देखिए यह फैदम में मापी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है कि कैमरा का फिल्म मानव नेत्र में कार्य करता है, सही है रेटिना के अनुरूप, किसके अनुरूप? रेटिना के अनुरूप। नेक्स्ट है बंद कमरे में चलते हुए रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया जाए तो कमरा का ताप क्या होगा? सही है कमरा का टेम्परेचर जो है वह बढ़ जाएगा, ठीक है, क्या होगा? टेम्परेचर बढ़ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि पक्का आम में पाया जाता है क्या चीज़? तो पक्का आम में देखिए विटामिन ए एवं विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि श्वसन में कार्बोहाइड्रेट विखंडित हो जाता है किसमें? श्वसन में कार्बोहाइड्रेट विखंडित हो जाता है किसमें? सही है कार्बन डाइऑक्साइड और जल में, कार्बन डाइऑक्साइड और जल में। नेक्स्ट है कि क्लोनिंग पद संबंधित है, क्लोनिंग पद संबंधित है किससे? तो देखिए यह जनन विज्ञान से संबंधित है, ठीक है, जनन विज्ञान से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि पाचित खाना अवशोषित किया जाता है, पाचित खाना, पाचित खाना अवशोषित किया जाता है किसके द्वारा? तो सही है देखिए छोटी आंत के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कठोर जल का उपयोग हो सकता है कहाँ पे? कठोर जल का उपयोग हो सकता है कहाँ पे? सही है कागज उद्योग में, कागज उद्योग में कठोर जल का उपयोग हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि मानव शरीर में हड्डी एवं दांतों की संरचना के लिए आवश्यक होता है क्या? सही है कैल्शियम और फास्फोरस। देखिए मानव शरीर में हड्डी एवं दांतों की संरचना के लिए क्या क्या आवश्यक होता है? तो वह है कैल्शियम और फास्फोरस, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है दंत चिकित्सक का दर्पण होता है कैसा? तो दंत चिकित्सक का दर्पण होता है अवतल दर्पण, ठीक है, कौन सा दर्पण होता है? अवतल दर्पण होता है।
उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि रंगीन टीवी में प्राथमिक रंग होता है। रंगीन टीवी में प्राथमिक रंग होता है, तो देखिए वो कौन कौन सा है, तो नीला, हरा और लाल, ठीक है, नीला, हरा और लाल। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है। आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है किस पर? सही है, देखिए यह परमाणु क्रमांक पर आधारित होता है, एटॉमिक नंबर पर। नेक्स्ट है कि कार्बोहाइड्रेट मानव शरीर में किस रूप में टूटता है? कार्बोहाइड्रेट मानव शरीर में किस रूप में टूटता है? सही है, देखिए यह ग्लूकोज के रूप में टूटता है, ठीक है। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। इसमें कह रहा है कि एलपीजी का प्रमुख घटक का आणविक सूत्र क्या है? तो देखिए इसका जो आणविक सूत्र होता है वो होता है सी फोर एच टेन, ठीक है, सी फोर एच टेन यानी ब्यूटेन का, ठीक है। उसके बाद चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रबर आसानी से घुल जाता है। रबर आसानी से घुल जाता है किसमें? तो बेंजीन में, ठीक है, किसमें घुल जाता है? बेंजीन में घुल जाता है। नेक्स्ट है कि चाय में कौन सा अम्ल होता है? चाय में कौन सा अम्ल होता है? सही है, देखिए इसमें टैनिक अम्ल होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है कि कांच पर लिखने में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? कांच पर लिखने में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि यूरिया किस प्रकार का फर्टिलाइजर है? यूरिया किस प्रकार का फर्टिलाइजर है? सही है नाइट्रोजन का। नेक्स्ट है कि पीतल मिश्र धातु है किसका? तो पीतल जो है यह तांबा और जिंक का मिश्र धातु है, तांबा और जिंक का मिश्र धातु है। नेक्स्ट है कि ज्योति तीव्रता मात्रक है किसका? ज्योति तीव्रता किसका मात्रक है? सही है कैंडेला का, ठीक है, कैंडेला का मात्रक है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस तो यह मनाया जाता है 28 फरवरी को, ठीक है, 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि थर्मस फ्लास्क के आविष्कारक कौन है? थर्मस फ्लास्क के आविष्कारक सही है डेवर, डेवर जो है थर्मस फ्लास्क के आविष्कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्थाई अस्थाई कठोरता का जल में होने का कारण क्या है? अस्थाई कठोरता का जल में होने का कारण क्या है? तो वह है कैल्शियम सल्फेट, ठीक है, कैल्शियम सल्फेट। नेक्स्ट है कि टेटनस रोग किस जीवाणु से होता है? टेटनस रोग जो होता है वह किस जीवाणु से होता है? सही है कोलेस्ट्रीडियम टेटनाई से होता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि एंथ्रोपोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी क्या है? तो देखिए इसमें मानव विज्ञान का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, मानव विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन, इसमें कह रहा है कि निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है किसका? तो देखिए निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कपड़ा धोने वाला सोडा का रासायनिक नाम क्या है? कपड़ा धोने वाला सोडा का रासायनिक नाम, सही आंसर है देखिए इसका नाम होता है सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, क्या होता है? सोडियम कार्बोनेट होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि सोना, पारा, बर्फ तथा लकड़ी में किसका घनत्व न्यूनतम होता है? तो सही आंसर है देखिए लकड़ी का घनत्व जो है इनमें से सबसे न्यूनतम होता है। नेक्स्ट है क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग होता है किसमें? क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग होता है किसमें? तो सही आंसर है रॉकेट में, ठीक है। नेक्स्ट है मनुष्य का मेरुदंड संरक्षित होता है, सही है कशेरुक दंड से, किससे? कशेरुक दंड से।
चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे कह रहा है कि एस्बेस्टस है, एस्बेस्टस क्या है? तो एस्बेस्टस जो है यह रेशायुक्त खनिज होता है, ठीक है, रेशायुक्त खनिज होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में प्रयुक्त होता है किसका? तो देखिए ग्रेफाइट का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि वायु के दिए गए आयतन में जल वाष्प की मात्रा को कहा जाता है क्या? वायु के दिए गए आयतन में जलवाष्प की मात्रा को क्या कहा जाता है? सही है, देखिए इसे विशिष्ट आर्द्रता कहा जाता है, ठीक है, विशिष्ट आर्द्रता कहा जाता है। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इसमें कि एथलीट फुट नामक बीमारी होता है किससे? सही है, फंगस यानी कि कवक के कारण। किसके कारण होता है? कवक के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है कि नेत्रदान में दाता से लेकर आंख का कौन सा हिस्सा प्रतिरोपित किया जाता है? तो देखिए वह होता है कॉर्निया, ठीक है, क्या होता है? कॉर्निया होता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि कैमरा का कौन सा भाग मानव नेत्र की रेटिना के समरूप है? सही है, फिल्म। क्या हो जाएगा? फिल्म हो जाएगा। नेक्स्ट है सिलिकॉन क्या है? तो देखिए सिलिकॉन जो है यह एक अर्धचालक है। क्या है? एक अर्धचालक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए उपयुक्त होगा। विद्युत चुंबक बनाने के लिए क्या उपयुक्त होगा? सही आंसर है मृदु लोहा, ठीक है, मृदु लोहा। नेक्स्ट है कि क्रोनोलॉजी किसका अध्ययन है? क्रोनोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो सही आंसर है समय की अवधि का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि फ्यूज वायर यानी कि फ्यूज तार में प्रयुक्त पदार्थ होना चाहिए कैसा? सही है, निम्न गलनांक वाला। कैसा होना चाहिए? निम्न गलनांक वाला होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है कि सिलिकॉन कार्बाइड का उपयोग किया जाता है किसमें? सिलिकॉन कार्बाइड का उपयोग किया जाता है किसमें? तो देखिए इसका कांच उत्पादन में उपयोग किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि रासायनिक ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण होता है किसमें? रासायनिक ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण होता है किसमें? तो यह होता है बैटरी में, ठीक है, किसमें होता है? बैटरी में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है कि सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो देखिए सबसे जो चमकदार तारा होता है वह होता है साइरस, ठीक है। नेक्स्ट है कि नोबेल गैस क्या कहलाती है? नोबेल गैस कहलाती है इसमें तो हीलियम, देखिए हीलियम जो है यह एक नोबेल गैस है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम, तो देखिए इसका रासायनिक नाम होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, ठीक है, कैल्शियम हाइपोक्लोराइट होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो देखिए कह रहा है इसमें कि किस ग्रह का सूर्य के परितः परिभ्रमण काल अधिकतम होता है? किस ग्रह का? तो देखिए वह ग्रह है वरुण, वरुण ग्रह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? कौन सा तत्व? तो देखिए सल्फर जो है यह एक ऐसा तत्व है जो स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। नेक्स्ट है आलू उदाहरण है किसका? तो देखिए आलू जो है यह रूपांतरित तने का उदाहरण है, ठीक है, रूपांतरित तने का उदाहरण है। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कह रहा है कि भोजन का पाचन प्रारंभ होता है कहाँ से? तो भोजन का जो पाचन होता है वह मुंह से ही प्रारंभ हो जाता है फ्रेंड्स। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हैलोजन में सबसे अधिक क्रियाशील होता है, हैलोजन में सबसे अधिक क्रियाशील, तो देखिए फ्लोरीन जो है यह हैलोजन में सबसे अधिक क्रियाशील होता है।
अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे कि वाट को प्रकट कर सकते हैं, वाट को प्रकट सक-, कर सकता है किसमें? तो जूल प्रति सेकेंड में, ठीक है, जूल प्रति सेकेंड में। नेक्स्ट है कि आलू किस कुल का है? आलू जो है वह किस कुल का होता है? तो देखिए यह सोलेनेसी कुल का होता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि सूर्योदय या सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई पड़ता है, इसका कारण क्या है? तो सही है प्रकाश प्रकीर्णन के कारण। प्रकाश प्रकीर्णन के कारण सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई पड़ता है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए कह रहा है इसमें कि प्रातःकाल काफ़ी मात्रा में ओस बनने का कारण क्या है? प्रातःकाल काफ़ी मात्रा में ओस बनने का कारण क्या होता है? तो सही है साफ आसमान एवं साफ हवाएं, ठीक है। नेक्स्ट है कि अल्कोहल उद्योग में किस कवक का उपयोग होता है? किस कवक का? तो देखिए वह कवक है यीस्ट, ठीक है, यीस्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे कह रहा है इसमें कि कपड़े से स्याही या जंग के धब्बे छुड़ाने के लिए किसका प्रयोग होता है? कपड़े से स्याही या जंग के धब्बे छुड़ाने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो देखिए इत्थर का प्रयोग होता है, ठीक है, किसका? इत्थर का। नेक्स्ट है मलेरिया होता है, मलेरिया रोग होता है किसके द्वारा? सही है मादा एनाफिलीज मच्छर के द्वारा, ठीक है, मादा एनाफिलीज मच्छर के द्वारा मलेरिया रोग होता है। अगला क्वेश्चन है कि उष्मा का सबसे कम उष्मारोधी क्या है? उष्मा का सबसे कम उष्मारोधी तो सही है एल्यूमिनियम। देखिए एल्यूमिनियम जो है यह उष्मा का सबसे कम उष्मारोधी होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि हीमोफीलिया एक आनुवांशिक दोष है, परिणाम है, सही है इसका रक्त का नहीं जमना। हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है, उसका परिणाम क्या होता है कि रक्त का नहीं जमना, यानी कि रक्त जम नहीं पाता है। नेक्स्ट है रसोई गैस किसका मिश्रण है? रसोई गैस तो देखिए यह ब्यूटेन एवं प्रोटेन प्रोपेन का मिश्रण होता है, ब्यूटेन और प्रोपेन का। चलिए अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि प्रकाशीय तंतु यानी कि ऑप्टिक फाइबर का उपयोग कहाँ होता है? प्रकाशीय तंतु यानी कि ऑप्टिक फाइबर का उपयोग कहाँ होता है? तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए संचार में। कहाँ पे इसका प्रयोग होता है? संचार में इसका प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है कि अतिचालकता तब प्राप्त होती है जब तत्व को, सही आंसर है कि अति उच्च ताप पर गर्म किया जाता है। अतिचालकता तब प्राप्त होती है जब तत्व को क्या होता है तो अति उच्च ताप पर गर्म किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि फलों के रस के परिरक्षण के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? सही है सोडियम बेंजोएट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, सोडियम बेंजोएट का प्रयोग किया जाता है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन कह रहा है कि परमाणु विस्फोट में काफ़ी ऊर्जा निकलती है, इसका कारण क्या है? परमाणु विस्फोट में काफ़ी ऊर्जा निकलती है, इसका कारण क्या है? तो देखिए इसका कारण है द्रव्यमान का ऊर्जा में रूपांतरण, ठीक है, द्रव्यमान का ऊर्जा में रूपांतरण। नेक्स्ट है बेकेलाइट किस प्रकार का प्लास्टिक है? बेकेलाइट किस प्रकार का प्लास्टिक है? सही आंसर है देखिए यह थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है, ठीक है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि जब वाष्प द्रव में घनीभूत होता है तो क्या होता है? तो सही है यह ऊष्मा का निष्कासन करता है। जब वाष्प द्रव में घनीभूत होता है तो यह ऊष्मा का निष्कासन करता है। अगला क्वेश्चन है कि वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स एवं तेल में किसमें नाइट्रोजन पाया जाता है? तो सही आंसर है देखिए नाइट्रोजन नाइट्रोजन प्रोटीन में पाया जाता है, ठीक है। नाइट्रोजन किसमें पाया जाता है? प्रोटीन में पाया जाता है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? प्रकाश तंतु जो है वह किस सिद्धांत पर कार्य करता है? सही है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट है, वातावरण में मरीचिकाएं यानी कि मिराज दिखाई देने का कारण क्या है? तो उसका कारण है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, देखिए अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि ऊर्जा के संरक्षण से तात्पर्य है, ऊर्जा के संरक्षण से तात्पर्य है, सही है कि ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और न ही नष्ट की जा सकती है, ठीक है, इसका एक रूप से दूसरे रूप में क्या होता है, परिवर्तन होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे। यहाँ पे देखिए कह रहा है इसमें कि दो समतलीय शीशे एक दूसरे के समानांतर रखे हैं, इसके बीच रखे बिंब का कुल कितना प्रतिबिंब बनेगा? सही है, इसका जो प्रतिबिंब बनेगा वह अनंत बनेगा, ठीक है, अनंत प्रतिबिंब बनेगा। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है इसमें कि पानी के खारापन का कारण किसका घुलनशील लवण है? किसका घुलनशील लवण है? सही है, कैल्शियम एवं मैग्नीशियम का लवण, ठीक है, कैल्शियम एवं मैग्नीशियम का लवण। नेक्स्ट है कि गाय के दूध में किस विटामिन की प्रचुरता होती है? गाय के दूध में सही आंसर है विटामिन बी की जो है प्रचुरता होती है उसमें। नेक्स्ट है केपलर का नियम संबंधित है, केपलर का नियम संबंधित है किससे? सही आंसर हो जाएगा देखिए ग्रह के, ग्रहों के गति से। केपलर का नियम किससे संबंधित है? तो ग्रहों के गति से संबंधित है। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है, शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है कौन? तो सही आंसर है हाइपोथैलेमस ग्रंथि। हाइपोथैलेमस ग्रंथि जो होती है वह शरीर के टेम्परेचर को क्या करता है, नियंत्रित करता है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है कि वेल्डिंग उद्योग में कौन सा गैस प्रयोग होता है? वेल्डिंग उद्योग में कौन सा गैस प्रयोग होता है? सही आंसर है एसिटिलीन गैस, ठीक है, एसिटिलीन गैस। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेंगे। कह रहा है इसमें कि केल्विन स्केल में मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? केल्विन स्केल में मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? सही आंसर है इसका देखिए 310 डिग्री केल्विन होता है, ठीक है, कितना होता है? 310 डिग्री केल्विन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन जो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि पौधे के किस भाग से जूट प्राप्त होती है? पौधे के किस भाग से जूट प्राप्त होती है? सही आंसर है तना से। तना से क्या होता है? जूट प्राप्त होता है। नेक्स्ट है कि किसी पदार्थ की पुरातात्विक महत्व को मानने के लिए आयु का मानक क्या होना चाहिए? तो सही आंसर है देखिए सी फोर्टीन मानक होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है कि समुद्र जल में किस तत्व की प्रचुरता होती है? समुद्र जल में किस तत्व की प्रचुरता होती है? सही आंसर है इसमें आयोडीन की प्रचुरता होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे कह रहा है फ्रेंड्स कि पृथ्वी की सतह पर एक लड़के का भार 600 न्यूटन है तो उसका चांद पर भार कितना होगा? सही आंसर है देखिए उसका चांद पर कितना भार हो जाएगा? 100 न्यूटन हो जाएगा, ठीक है, 100 न्यूटन हो जाएगा, यानी कि एक बट्टा छः हो जाता है यहाँ पे चांद पे जाने के बाद। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे कि संवेग किसका एक माप है? संवेग किसका एक माप है? सही आंसर है गति की मात्रा का। संवेग जो है यह गति की मात्रा का एक माप है।
अगला क्वेश्चन है कि किस हार्मोन को मादा हार्मोन के रूप में जाना जाता है? सही है, एस्ट्रोजन हार्मोन को। एस्ट्रोजन हार्मोन को मादा हार्मोन के रूप में जाना जाता है। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि किस रोगाणु से निमोनिया होता है? किस रोगाणु से? सही है, बैक्टीरिया से। बैक्टीरिया से निमोनिया होता है। अगला क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकारक कौन सा है? तो वह हो जाएगा फ्लोरीन, ठीक है, फ्लोरीन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि क्षय रोग मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? सही है, फेफड़ा को, ठीक है, फेफड़ा को जो है क्षय रोग यानी कि टीबी जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए, देखिए कह रहा है इसमें कि जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? जिप्सम का रासायनिक नाम, सही आंसर है जिप्सम का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम सल्फेट, ठीक है, क्या होता है? कैल्शियम सल्फेट होता है। अगला क्वेश्चन है कि आदर्श गैस की ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? आदर्श गैस की ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? तो सही आंसर है मोल की संख्या पर, ठीक है, मोल की संख्या पर। नेक्स्ट है कि कांसा मिश्र धातु है, कांसा मिश्र धातु है किसका? तो सही आंसर है देखिए तांबा एवं टीन का, तांबा एवं टीन का मिश्र धातु है। नेक्स्ट है कि एंगस्ट्रम से मापा जाता है, एंगस्ट्रम से मापा जाता है, सही आंसर है तरंग दैर्घ्य की लंबाई, ठीक है, तरंग दैर्घ्य की लंबाई मापी जाती है। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे कि हाइड्रोजन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? हाइड्रोजन का प्राकृतिक स्रोत, सही आंसर है कच्चा तेल। देखिए हाइड्रोजन का जो प्राकृतिक स्रोत होता है वह कच्चा तेल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 18 कैरेट स्वर्ण में शुद्ध स्वर्ण का प्रतिशत कितना होता है? सही आंसर है 75%, ठीक है, 75% होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए यह 7 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, ठीक है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि दंत चिकित्सक किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करता है? दंत चिकित्सक जो है वह किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करता है? सही है, देखिए वह अवतल दर्पण का प्रयोग करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फेरल का सिद्धांत किससे संबंधित है? फेरल का सिद्धांत किससे संबंधित है? सही है, देखिए पवन की दिशा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोबर गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है क्या? तो देखिए उसमें मुख्य रूप से मीथेन गैस पाई जाती है, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन और देखिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स। देखिए कह रहा है इसमें कि जूट में सरण प्रक्रिया किस प्रकार होती है? जूट में सरण प्रक्रिया किस प्रकार होती है? तो देखिए यह सूक्ष्म जैविकीय प्रक्रिया होती है, ठीक है, सूक्ष्म जैविकीय प्रक्रिया, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था आज का सेशन और आज हम लोग देखे हैं फ्रेंड्स इस बुक का क्लास नंबर, क्लास नंबर जो है 9 के रूप में total 100 plus one liner question को, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद करते हैं आज का सेशन भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। एक बार कमेंट्स करके आप लोग जरूर बताइएगा कि ये क्वेश्चन आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है। और रिवीजन के लिए आप लोगों को इसका पीडीएफ हमारे telegram channel villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। किसी प्रकार का अगर कोई सजेशन देना हो तो आप कमेंट्स के माध्यम से दे सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।